SSTP Classes में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी अभी प्राप्त सूचना के आधार पर एसएससी आवेदन 4 जनवरी से 23 जनवरी तक लिए जाएंगे। कब से कब तक बच्चों? तो 4 जनवरी से 23 जनवरी तक आपके एसएससी के आवेदन लिए जाएंगे। न्यूनतम योग्यता मात्र बारहवीं पास। न्यूनतम योग्यता कितना? मात्र बारहवीं पास। संभावित फरवरी मार्च 2023 में संभावित है टीयर वन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा। तो किस पर होगी बच्चों? तो कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा होगी और एसएससी प्लस टू टीयर वन की परीक्षा होगी। अब डिटेल से उत्तर देखते हैं। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी ने संयुक्त उच्चतर माध्यमिक प्लस टू लेवल परीक्षा 2022 कार्यक्रम घोषित कर दिया है। आयोग की ओर से जारी अधिसूचना के तहत अभ्यर्थी 4 जनवरी तक आवेदन, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कब तक आवेदन कर सकते हैं? तो 4 जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब तक आयोग की ओर से बताया गया है कि 4500 पदों के लिए यह नियुक्ति संभावित है। कितने पदों के लिए? तो 4500 पदों के लिए यह नियुक्ति संभावित है। अभ्यर्थी अंतिम रूप से आवेदन फीस का भुगतान 5 जनवरी तक कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? 5 जनवरी तक कर सकते हैं। आवेदन में किसी प्रकार की गलती में सुधार 9 एवं 10 जनवरी तक कर सकते हैं। तो गलती सुधार कब तक होगा? 9 से 10 जनवरी तक। अब देखिए कि योग्यता कितनी है। तो न्यूनतम योग्यता जो है आपको मात्र बारहवीं पास होनी चाहिए। अभ्यर्थियों के लिए फरवरी मार्च 2023 में टीयर वन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा संभावित है, जबकि टीयर टू परीक्षा को लेकर बाद में अधिसूचना जारी की जाएगी। मैं वैसे ही वीडियो डाल दूंगा। पहले इसकी अधिसूचना 5 नवंबर को होनी थी, लेकिन आयोग ने इस तिथि को आगे बढ़ाते हुए 6 दिसंबर को अधिसूचना जारी की घोषणा की थी। इसके तहत निर्धारित आयु सीमा 27 वर्ष की शर्त पूरा करने वाले किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण उम्मीदवारों को केंद्र मंत्रालयों व संगठनों में सीधी भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने का लाभ उठा सकते हैं। कितना उम्र? तो 27 उम्र की शर्त को पूरा करने वाले किसी भी मान्यता प्राप्त बारहवीं पास। अभ्यर्थी इससे संबंधित पूरी जानकारी आधिकारिक वेबसाइट कहाँ से कर सकते हैं आपका स्पष्ट है, मैं कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। इसकी वेबसाइट से प्राप्त कर सकते हैं। इसके पहले वर्ष 2020 में 4700 पद एवं 2021 में 6000 पदों के लिए वैकेंसी आई थी। ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में हमें जरूर बतावे बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।